जैसा कि आप तभी आउगत है कि 22 मार्च को बिहाग के स्थाफना दिवस के आउसर पर बिहाग दिवस के रूप में मनाये जाता है तो इस वर्स हम लोगों की 111 वी वर्स काट है 1912 में राज्य के स्थाफना किताब से आप लोगों को प्रेस रिलीज दिया गया है जिसमें संशेट में जो प्रोग्राम हो रहे हैं उनके बारे में लिखा हुआ है मुखे तौर पर पिछली बार से इस बार जो अंतर है वो दो तरह का है एक तो यह है कि इस पर पटना में वैसे इस्थान जहां पर कि कोई ने कोई कारेकरम आयोजीत हो रहा हो उन इस्थानों की संख्या बढ़ा दे है पहले मुखे तोर पर गांधी मैदान और इसके मेमोरियल हॉल इन दो जगों पर ही सांस्कितिक कारेकरम होते थे और गांधी मैदान के अलावा इसके मेमोरियल हॉल और रविंद्र भवन यह तीन जगतों शिक्षा विभाग की ओर से आयोजीत हो रहा है लेकिन इसके अलावा प्रेमचंद रम्साला में संकीत नाटक अकादमी कला संस्किति विभाग की ओर से थेटर फेस्टिवल का भी आयोजन हो र इसके अलावा म्यूजियम है वहां पे बिहार के महिला आर्टिस्ट की कला का प्रदर्शन वह पहले से चल रहा है और वह बिहार दिवस के अवसर पर भी जारी रहे तो एक तो स्थान बढ़ाये गये हैं दूसरा पहले मुख्य कारेक्रम पठना में ही होता था इस पार पठना के अलावा जो सभी जिले हैं वहाँ पर भी कारेक्रमों की संख्या बढ़ा दी गई है 22 मार्च के दिन सभी जीलों में जितने भी हमारे सरकारी विद्याले हैं और निजी विद्यालेओं को भी अन्रोद किया गया है उनों वहाँ पर प्रभात फेरी का आयोजन किया जाएगा सत्र हजार से ज्यादा विध्याले हैं हमारे जहां के परवाद करी कायोजन होगा इसके अलावा वहां पर साथकिती कारेकृरम जिसमें इस्थानिये करलाकार रहेंगे और विभिन विभागों की जो प्रदोषनियाँ हैं जिसमें उनके जो लोक attentive कारेकृरम हैं इन तीनों में स्कूली बच्चों का ध्रमन कराया जाएगा ताकि वे देख सकें कि ये कुछ सिख्षा के तक्निकी संस्थान किस तरह से काम करते हैं और उनमें आगे के लिए एक मोटिवेशन प्राजा हो सके जितने भी कला संस्किती विभाग के म्यूजियम हैं पूरे राज इतने बच्चों को ले जाएंगे और उसके अनुसार जिला सिख्षा का जादिकारी हैं वो बच्चों को ले जाएंगे प्रते करिद नौ जगों पे पूरे राज्य में हेरिटेज वाप का आयोजन भी कराया जाएगा ये के वर बच्चों के लिए नहीं बलकि इसमय वाय या किसी भी उम्ले के लोग सामेल हो सकते हैं लगब 25 से 30 का गुरूप बनाया जाएगा और 22 तारिक को तीन इस्थानों पर तैइस को तीन इस्थानों और 24 को तीन इस्थानों पर तो इस प्रकार जो कारेकरम पटना में तो जो आयोजित होगा जी उसके अलावावा जिलों पुर्व में मुख्य कारेक्रम मूल तौर पर केवल सिख्षा विभाग के दौरा आयुजित किया जाता था लेकिन इस पार सिख्षा विभाग के अलावा जो अन्य विभाग है उन सभी विभागों को समयकित किया गया है जैसे कला संस्कुटी विभाग हैं इनके द्वारा सबसे जादा कारेक्रम आयुजित किये गा रहा हैं कला संसकिती विभाग के द्वारा यहाँ पर फेटर फेस्टिवल के अलावा олнच सिरेमा में फिल्म फेस्टिवल भी होगा, तीन दिन एक एक सो रहेंगे मोना सिलिमा में इसके अलावा स्क्रिप्ट राइटिंग का वर्क्शॉप आरे भट नॉलेज इन्वस्टी में पेंटिंग की वर्क्शॉप सा प्रदर्शनी ललिफ कला एकाडमी में स्कल्प्शर की पेंटिंग सा प्रदर्शनी आर्ट कॉलेज पटना में और टेक्स्टाइल की प्रदर्शनी सा वर्क्शॉप ये आयोजित होगा निफ्ट पटना में तो ये चार उनके द्वारा कारेसलाएं आयोजित की जा रही हैं इसके मार्जम से जो उभरते हुए कलाकार हैं उनको इस छेत्र के जो जाने माने लोग हैं उनके उनसे सीखने का आउसर प्राव